जी अस्सलाम वालेकुम, I am Zeeshan Haider from Ecomreels। तो आज से हमारा स्पीड ऑप्टिमाइजेशन का पार्ट फाइव, इसका लेक्चर नंबर टू स्टार्ट हो चुका है। आज की वीडियो में हम देखेंगे कि हम किस तरह से अपनी वेबसाइट को Google Search Console के अंदर ऐड करवाएंगे और हमने साइट मैप किस तरह से बनाना है और इसकी सेटिंग किस तरह से करनी है। Google Search Console के अंदर हम अपनी वेबसाइट को क्यों ऐड करवाएंगे, क्योंकि हमारी जो डोमेन है वो बिल्कुल न्यू है और गूगल को इस चीज़ का नहीं पता कि ये वाली एक नई डोमेन आई है। ठीक है, हमने इसको Google Search Console के अंदर ऐड करवा के गूगल को ये चीज़ रियलाइज़ करवानी है कि ये वाली हमारी एक नई डोमेन है, आप इसको इंडेक्स करें ताकि हम जो भी उसके ऊपर ब्लॉग लिखें, उसके बाद कोई आर्टिकल लिखें या कोई भी हम प्रोडक्ट लिस्ट करें ताकि वो गूगल के अंदर रैंक हो और सारी जो चीज़ें हैं हमारी गूगल उसको ऑटोमेटिकली इंडेक्स करता जाए ताकि उसके ऊपर ऑर्गेनिक ट्रैफिक आए और हमें सेल आने के चांसेस हों। यहाँ से वेबसाइट को Google Search Console में ऐड करने के लिए सबसे पहले आपने यहाँ पे गूगल के ऊपर टाइप करना है Google Search Console और यहाँ से आपने पहली जो इसकी Official Website है आपने इसको ओपन कर लेना है और उसके बाद आपने क्लिक करना है स्टार्ट नाउ। आपके सामने यहाँ पे दो ऑप्शन शो हो रहे होंगे, एक डोमेन का और उसके बाद यहाँ पे यूआरएल प्रीफिक्स का। यहाँ पे अकेली डोमेन को यहाँ पे इंडेक्स करेगा। यूआरएल प्रीफिक्स मीन आप जो भी ब्लॉग पोस्टिंग करेंगे, लाइक आपने टेन ब्लॉग पोस्टिंग की, वो टेन की टेन यहाँ पे इंडेक्स होना स्टार्ट हो जाएंगी। अगर आपकी वन फिफ्टी यहाँ पे आइटम आपने लिस्ट की हैं, प्रोडक्ट लिस्ट की हैं, वो वन फिफ्टी की वन फिफ्टी यहाँ पे इंडेक्स होना शुरू हो जाएंगी। तो आपने यहाँ पे यूआरएल प्रीफिक्स को यूज़ करना है। इसके लिए आपने यहाँ पे अपनी जो डोमेन नेम होगा उसको आपने कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपने यहाँ पे यूआरएल प्रीफिक्स के ऊपर आके आपने ऐड करना है। ऐड करने के बाद आपने यहाँ पे कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से आपने थोड़ा सा वेट कर लेना है। ये आपकी वेबसाइट को क्रॉल कर रहा है, आपकी वेबसाइट को सर्च कर रहा है। तो यहाँ से आपको काफ़ी इनके ऑप्शंस मिल जाते हैं कि आपने किस तरह से अपनी ओनरशिप वेरीफाई करवानी है। सबसे पहले अगर हम यहाँ से देखें तो आप यहाँ से एच टी एम एल टैग्स, इनका यहाँ पे जो एच टी एम एल का टैग्स है आप उसको कॉपी करके अपने सी पैनल के अंदर जाके आपने हेड का जो सेक्शन है उसके अंदर आपने पेस्ट करना है। हम ये वाला यहाँ से करेंगे और उसके बाद आपके पास एक सेकंड ऑप्शन ये भी है, आपने जिससे डोमेन ली है, जिस डोमेन प्रोवाइडर से, लाइक आपने नेमचीप से ली है या गो डैडी से ली है, आप अपनी उस साइट को ओपन करें। वहाँ पे आपको लिखा आएगा डोमेन नेम। आपने सेटिंग के ऊपर क्लिक करके आपने ऐड रिकॉर्ड के ऊपर क्लिक करके यहाँ से ये वाला जो कोड होगा, अगर मैं इस कोड के ऊपर क्लिक करूँ तो आप यहाँ से ये वाला कोड वहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं। हम यहाँ पे चूँकि ये वाला जो कोड है हम अपने इस एच टी एम एल टैग के अंदर ऐड करना चाह रहे हैं तो हमने यहाँ पे सिंपल ये वाला कोड यहाँ से कॉपी किया। कॉपी करने के बाद आपने दोबारा अपने सी पैनल के ऊपर आना है। सी पैनल के ऊपर आने के बाद आपने उसी डोमेन के ऊपर आना है जिस डोमेन के ऊपर आप ऐड करना चाह रहे हैं और उसके बाद आपने यहाँ पे डब्ल्यू पी कंटेंट के ऊपर क्लिक करके ये वाला जो फोल्डर है आपने इसको ओपन कर लेना है और उसके बाद आपने यहाँ पे थीम के ऊपर क्लिक करना है।
देन आपने यहाँ पे अपना जो थीम होगा वो आपने यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है और उसके बाद आपने यहाँ पे सर्च करना है हेडर। आपने हेडर का जो टैग है वहाँ पे आपने ये वाला जो कोड है आपने पेस्ट करना है। यहाँ पे ये वाला हेडर हमारे पास ओपन हो चुका है। हम इसके ऊपर राइट क्लिक करके इसको हम कोड एडिटर के ऊपर क्लिक करेंगे और उसके बाद हमने यहाँ पे हेड का जो सेक्शन है इसके अंदर अंदर हेड क्लोज होने के अंदर अंदर ये वाला जो कोड है हमने यहाँ पे पेस्ट करना है। यहाँ पे ये वाला हेड यहाँ से स्टार्ट हो रहा है और उसके बाद हमने यहाँ पे ये वाला जो कोड है यहाँ पे पेस्ट कर दिया और उसके बाद हमने यहाँ पे सेव एंड क्लोज के ऊपर क्लिक करना है और उसके बाद हमने यहाँ पे अपनी वेबसाइट को वेरीफाई करवाना है। हमने ये वाला कोड ऐड किया है तो हमने यहाँ पे वेरीफाई के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से हम वेट कर लेते हैं कि हमारा जो ओनरशिप है ये वेरीफाई कर रहा है या नहीं। तो यहाँ से हमारी जो ओनरशिप है वो वेरीफाई हो चुकी है कि हम ही इस वेबसाइट के ओनर हैं और हम खुद ही इसको Google Search Console के अंदर ऐड करवाना चाह रहे हैं। और उसके बाद आपने यहाँ पे गो टू प्रॉपर्टीज़ के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से आपकी जो वेबसाइट है यहाँ पे Google Search Console के अंदर सक्सेसफुली ऐड हो चुकी है। आपने यहाँ पे सिंपल स्टार्ट के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे आपके जितने भी रिजल्ट्स हैं ये 24 आवर के बाद आपका सारा डाटा यहाँ पे शो होना स्टार्ट हो जाएगा कि कितने आपकी वेबसाइट के ऊपर रिव्यूज़ आ रहे हैं, कितने क्लिक्स आ रहे हैं, कितने इंप्रेशंस आ रहे हैं, सारा कुछ आप यहाँ से देख सकते हैं। और उसके बाद हमने यहाँ पे अपना साइट मैप ऐड करना है। साइट मैप ऐड करने से पहले मैं यहाँ पे आपको यूआरएल इंस्पेक्शंस का एक थोड़ा सा आइडिया दे देता हूँ कि हमने जो भी प्रोडक्ट लिस्ट करनी है हमने वो यहाँ पे गूगल को बताना है कि भाई इसको इंडेक्स करो एज सून एज पॉसिबल, ताकि हमारे ऑर्गेनिक सेल आने के चांसेस हों और हमारी जो प्रोडक्ट होगी उसके रैंक होने के चांसेस हों। तो यहाँ से मैं लाइक ये वाली आइटम्स को ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद यहाँ से इसके यूआरएल को मैं कॉपी करूँगा। कॉपी करने के बाद यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा यूआरएल इंस्पेक्शंस के ऊपर और उसके बाद यहाँ पे मैं पेस्ट कर दूंगा कि भाई इसको जो है आप गूगल के अंदर इंडेक्स करना स्टार्ट करें। अभी आप यहाँ से देख भी सकते हैं कि हमारा जो यूआरएल है वो गूगल के अंदर इंडेक्स नहीं हुआ हुआ है। और उसके बाद आपने यहाँ पे टेस्ट लाइव यूआरएल आपने इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से थोड़ा सा वेट कर लेना है ताकि हमारा जो डाटा है यहाँ से ये क्रॉल करना स्टार्ट करें। तो अभी हमने ये वाले जो आइटम्स है इसका यूआरएल यहाँ पे गूगल को बताया कि ये वाली हमारी प्रोडक्ट्स है। गूगल को अब पता चला है कि ये वाली भी कोई वेबसाइट है, आपने इसकी प्रोडक्ट्स को भी इंडेक्स करना है, रैंक करना है। तो यहाँ से हमारी जो प्रोडक्ट्स है यहाँ पे गूगल ने इंडेक्सिंग करना स्टार्ट कर दी है और अब हमारी ये वाली जो आइटम है गूगल के अंदर सर्च इंजन में आना स्टार्ट हो चुकी है। अब हम आते हैं यहाँ पे साइट मैप के ऊपर कि हमने अपना यहाँ पे साइट मैप किस तरह से ऐड करना है।
ये वाला जो है बहुत ज़्यादा इजी भी है, बहुत ज़्यादा मुश्किल भी है। अगर आप प्लगइन्स का यूज़ करेंगे तो आप एक क्लिक्स के अंदर अंदर अपने साइट मैप बना सकते हैं। अगर आप मैनुअल काम करेंगे तो मैनुअल आपको काफ़ी टाइम लग सकता है। हम यहाँ पे आपको रिकमेंड करेंगे कि आप प्लगइन्स का ही यूज़ करें। तो इसके लिए हम दोबारा अपने वेबसाइट के डैशबोर्ड के ऊपर आएंगे। अगर आपने यहाँ पे all in one SEO plugin download किया है, वेल एंड गुड। अगर आपने रैंक मैथ इस्तेमाल किया है तो आप यहाँ पे रैंक मैथ के ऊपर आएँ और उसके बाद आपको यहाँ पे साइट मैप सेटिंग का ऑप्शन मिल रहा होगा, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है और उसके बाद आपने नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। आपको यहाँ पे योर साइट मैप, यहाँ पे आपको एक लिंक मिल रहा होगा, आपने यहाँ पे इस लिंक को कॉपी कर लेना है। आपने दोबारा अपने Google Search Console के अंदर आना है, add a new site map, आपने इसके ऊपर क्लिक करके आपने यहाँ पे सबमिट के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से वेट कर लेना है ताकि Google Search Console आपकी वेबसाइट का डाटा फैच करे। तो आप यहाँ से देख लें साइट मैप सबमिटेड सक्सेसफुली, आपका जो साइट मैप है वो भी यहाँ पे सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। आपका यहाँ पे सक्सेस आना चाहिए। अगर एरर आ रहा है तो आपने वहाँ पे कुछ देर के बाद 10 या 20 या 25 मिनट के बाद दोबारा ट्राई करनी है। यहाँ पे सक्सेस आना चाहिए। अगर सक्सेस आ गया इट मींस आपकी वेबसाइट जो है Google Search Console के अंदर इंडेक्स होना स्टार्ट हो चुकी है। आई होप कि ये शॉर्ट वीडियो आपके लिए बेनिफिशियल रही होगी। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं इंशाल्लाह ट्राई करूंगा आपके हर क्वेश्चन का एक पॉजिटिव वे में रिस्पॉन्स कर सकूं। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। अब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।